Hello friends, good morning. कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, सर्दी का मौसम हो, बरसात का मौसम हो, ठंडी का मौसम हो, पकौड़ों की बात ना हो ये तो हो ही नहीं सकता। तो दोस्तों, हम आज जा रहे हैं पकौड़े बनाने और हमने सोचा कि हम अपने दोस्तों के साथ भी रेसिपी क्यों ना शेयर करें। तो दोस्तों, सबसे पहले बेसन, हल्दी और थोड़ा सा सब थोड़ा सा सब्जी मसाला का रख देंगे, जिससे कि इसकी हो जाए। ये देखिए, हमने पेस्ट बना दिया है। इसको हम आधे घंटे के लिए इसके बाद अब तैयारी करेंगे। चटनी बनाने जा रहे हैं टमाटर की। इसमें थोड़ा सा लहसुन, हरा मिर्चा, हरा धनिया, थोड़ी सी एक टुकड़ा थोड़ा सा अदरक ऐड कर देंगे, इससे इसका स्वाद बढ़ जाता है। तो देखिए, चटनी तैयार हो गई मेरी, ज़्यादा बारीक नहीं पीसा है। और ये है अब पकौड़े का आइटम। ये है धनिया हरा और हरा मिर्चा, बारीक कटी हुई प्याज। आप अपने हिसाब से प्याज को काट सकते हैं। और ये थोड़ा सा नमक है, अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। और ये थोड़ा सा है सब्जी मसाला। और ये खड़ा धनिया और खड़ा जीरा हमने भून कर इसको पाउडर बना लिया है। और ये चटनी है मेरी। और अब इन सबको हम एक बर्तन में निकाल कर इसका पेस्ट बनाएंगे, चटनी नहीं मतलब। तो ये है आलू, मीडियम साइज़ के हैं, उबले हुए हैं, इसके छिलके हमने उतार लिया है। और आलू के साथ जो भी आइटम है हमारे, इन सब का मिलाकर हम पेस्ट बनाएंगे। तो दोस्तों, ये देखिए, मेरा बेसन का पेस्ट लगभग तैयार है। आधा घंटा हो गया इसको, कितना अच्छा इसकी कंसिस्टेंसी आई है। और अब आलू को हम फोड़ लेंगे और सारे आइटम, प्याज, हरा मिर्चा, हरा धनिया, मसाले, नमक सब हम ऐड करके एक अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे, सब कुछ मिला के। दोस्तों, आप लोगों को पकौड़ा पसंद है कि नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे तो पकौड़े बहुत पसंद आते हैं, विशेषकर ठंडी के मौसम में जब हरी मटर आ जाती है, गाजर आ जाती है, तो और भी इसका टेस्ट बढ़ जाता है, स्वाद बढ़ जाता है। तो दोस्तों, ये देखिए, हमने सारा मटेरियल को मिक्स कर लिया है और इस तरह से छोटी-छोटी गोलियां बनाएंगे। जैसे बड़ा बनाते हैं ना दही बड़ा वाला, वैसे ही इसको हम बना लेंगे, जितने भी आलू हैं सबके। तो पूरा हम इस तरह से, इस तरह से गोलियाँ, देखिए मेरी सारी गोलियाँ बन गई हैं। और अब हम इसको, ये देखिए मेरा तेल गरम हो गया है। दोस्तों तेल को अच्छी गरम, अच्छी तरह गरम होने के बाद ही इसमें हम पकौड़े डालेंगे, नहीं तो पकौड़े फूट जाते हैं और इसमें चिपक जाते हैं तो फिर मज़ा नहीं आता। तो इस तरह से बेसन के पेस्ट में आलू के गोलों को हम इस तरह से लपेट कर तेल में डाल देंगे। तेल पूरी तरह से गर्म हो जाएगा हाई फ्लेम पर, फिर इसको हम मीडियम कर देंगे। तो क्या होता है ना कि पकौड़े चिपकते नहीं हैं कढ़ाई में, नहीं तो पकौड़े चिपक कर फूट जाते हैं। तो और मीडियम करने से पकौड़े अच्छी तरह से पक जाते हैं, नहीं तो ऊपर ऊपर जल जाते हैं और अंदर कच्चा ही रह जाता है। तो ये देखिए मेरे तेल एकदम गर्म है और पकौड़े पक रहे हैं। इसको हमने मीडियम में कर दिया है, इसलिए आराम से पकौड़े पक रहे हैं। और दोस्तों जो जो हमने सब्जी का मसाला मिलाया था आलू में ऊपर से, तो ये पकौड़े को तलेंगे ना तो वो पक जाएगा, ऐसा नहीं कि वो कच्चा रह जाएगा। और उसका टेस्ट स्वाद बहुत अच्छा आएगा, स्वाद बिल्कुल भी बुरा नहीं आएगा। तो दोस्तों अगर आपको video हमारी अच्छी लगी, रेसिपी अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी, और अगर अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिएगा। असल में आप लोगों को एक लाइक से ना हम लोगों को बहुत मोटिवेशन मिलता है कि हाँ हम लोग अच्छा कर रहे हैं। तो ये देखिए पकौड़े देखिए मेरे बिल्कुल भी नहीं चिपके हैं। और जो हमने बेसन का पेस्ट बना के रखा था ना, तो उसकी वजह से एक्स्ट्रा बेसन इसमें कढ़ाई में तेल में नहीं गिरा है, वरना अलग से बेसन गिर जाता है तो बहुत तेल गंदा हो जाता है। तो जब भी आप पकौड़े बनाइए तो बेसन का पेस्ट आधे घंटे पहले बना के रख देंगे, तो तेल देखिए गंदा नहीं होगा। देखो मेरा तेल पूरा साफ साफ है, बेसन एक्स्ट्रा नहीं गिरे हैं। और मेरे पकौड़े तैयार हो चुके हैं और अब हम इसको सर्व करेंगे। दोस्तों हम जब भी कोई भी खाना बनाते हैं, चाहे चाहे चाय ही क्यों ना बनाएं, हम प्रभु को भोग ज़रूर लगाते हैं। तो हम क्योंकि उन्हीं के कृपा से ही हम लोगों को चाय खाना जो भी है सब नसीब होता है, तो उनको हम भोग ज़रूर लगाते हैं। तो हमने भोग लगा दिया है। और दोस्तों जो भी हम बनाते हैं ना डिश, स्पेशली आप ही लोगों के लिए बना बनाते हैं। तो दोस्तों आइए पकौड़े को खाइए और बताइए कि कैसा है, क्योंकि आ, आप ही लोगों को लिए बनाती हूँ। आप लोग इसका लाइक कमेंट करते हो तो मुझे अच्छा लगता है। और हम एक तरह से एक अच्छे फ्रेंड बन चुके हैं, सारे हमारे यूट्यूब की फैमिली, हमारे दोस्त, हमारे सब्सक्राइबर। तो हम जो भी चीज़ बनाते हैं शेयर करते हैं ना, हमें बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के साथ शेयर करना। तो ये देखिए पकौड़े हमारे बन चुके हैं और आइए आप लोग खाइए और बताइए कैसा है। दोस्तों मेरा video kaisa lga comment करके ज़रूर बताइएगा और मिलते हैं नेक्स्ट video में। ओके।